हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। हम में से कोई नहीं जाना चाहता दोस्तों कभी भी अस्पताल, मगर मजबूरी कहिए, लापरवाही कहिए, नॉलेज की कमी कहिए, जिससे हमें बार बार अस्पताल जाना पड़ता है, लास्ट में हमको सर्जरी टेबल भी देखना पड़ता है। दोस्तों, आज मैं खास करके आपके लिए जो टॉपिक लेकर आया हूँ वो है हमारे दांत से जुड़ा हुआ। यानी अभी लॉकडाउन का टाइम है, किसी डेंटिस्ट के पास जाना शायद अभी संभव नहीं है। दांत में जिनको दर्द होती है, सूजन है, पस पड़ी हुई है और परेशान है कि दांत को समस्या को कैसे ठीक करेंगे, उनके लिए रामबाण उपाय है दोस्तों। करना क्या है कि आपको सिर्फ 10 लौंग लेनी है और इस तरीके के इसमें आप इसको कूट लीजिए। अगर कूटने के लिए नहीं है तो सीधे लौंग को भी आप पानी में डाल के उबाल सकते हो। कम से कम आपको डेढ़ गिलास पानी लेना है या दो गिलास ही पानी ले लीजिए, उसमें यानी 400 ml कम से कम पानी होना चाहिए और 10 उसमें लौंग होनी चाहिए। अच्छे से जब उबल जाए, पानी के अंदर सारी उसकी जो ताकत जब आ जाए, तो आपको उसको उतारनी है और उससे कम से कम इतना क्वांटिटी लेनी है। गुनगुने हालत में लीजिए, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो। गुनगुने हालत में लें जिसको कि आप बर्दाश्त कर सकें और दांत में ज़्यादा सूजन ना आ जाए, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म लोगे तो उससे आपका सूजन बढ़ भी सकता है। गुनगुने हालत में ही आपको इसको इस्तेमाल करनी चाहिए। इसमें आपको कुल्ला करना है, मुंह के अंदर लिए और कम से कम 15 सेकंड से लेकर 30 सेकंड तक आपको कुल्ला करना है एक बारी में। फिर 2 लें, 3 लें, इस तरीके से इतना पानी का इस्तेमाल सुबह आप करिए, खाली पेट इसका इस्तेमाल करिएगा। दूसरा क्या करना है, आप लंच के बाद सेकंड टाइम आप करिए। थर्ड आपको डिनर के बाद करनी है दोस्तों। उसी पानी को रखिएगा, उसी को थोड़ा गर्म कर लेके और फिर गुनगुने हालत में इस्तेमाल करिएगा। इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा जैसे छिल गया है और उसके अंदर पूरा एकदम लाल सूजा हुआ है, तो आप इसको ठंडे हालत में दोस्तों इस्तेमाल करिए, यानी नॉर्मल हालत में इस्तेमाल करिएगा। याद रखें दोनों बात को। जिन्हें कोई समस्या नहीं है मगर फिर भी दांत को मजबूत रखना चाहते हैं, दांत से थोड़ा बहुत खून आता है ब्रश वगैरह करते समय या एप्पल वगैरह जैसे चबा लेते हैं उससे खून आ जाता है, तो उनके लिए है कि सुबह सिर्फ एक बार, एक बार 5 लौंग आप डालिए, एक गिलास पानी उबाल लीजिए, उसके बाद आप अच्छे से उसमें कुला कर लीजिए।
उसके आधे घंटे बाद जाके दोस्तों आप ब्रश वगैरह कर सकते हैं। याद रखिए इस बात को, खाली पेट करनी है और बिना ब्रश किए इसका इस्तेमाल करनी है। तो देखोगे दांत में खून आना तो एक हफ्ते में ही बंद हो जाएगी। हफ्ता भर अब कर लोगे आप देखोगे आपका मुंह से जो बैड स्मेल जिनकी सब आती है बिल्कुल खत्म, PYRIA खत्म, खत्म मतलब कह रहा हूं तो ये खत्म ही हो जाएगा दोस्तों। एक महीना जिसने कर लेगा अच्छी अच्छी दांत की समस्या दोस्तों ठीक हो जाएगी। इसका मतलब नहीं कि दांत जो एकदम कीड़ा लग के एकदम खत्म हो चुका है, काला हो चुका है, वो आपका व्हाइट हो जाएगा, जहां उसका कुछ है ही नहीं उसके जड़ में, तुम बोलोगे वो जड़ ही नहीं ठीक हो जाए, ऐसे नहीं है। जो निकालनी है वो तो निकालनी है, मगर जो थोड़े थोड़े में डेंटिस्ट जो आपको सजेस्ट कर देते हैं कि निकाल के बाहर फेंक दो, या आप दर्द के कारण मजबूरी में दौड़ के जाते हो और निकालते हो, फिर एंटीबायोटिक पे एंटीबायोटिक खाते हो, वो आपको झेलना नहीं पड़ेगा दोस्तों। तो ये प्रयोग आपको दोस्तों करना है। इसमें जो लौंग में क्या-क्या है खनिज, वो मैं आपको थोड़ा बताता हूं दोस्तों। लौंग में काफ़ी पौष्टिक गुण पाए जाते हैं। लौंग एवं इस, इसके जो तेल में एंटीऑक्सीडेंट, कफरोधी, जीवाणुरोधी, एंटीवायरल, एंटीसेप्टिक, एंटी इंफ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक जैसे उत्तम गुणों से ये समृद्ध है। लौंग में कम से कम 36 विभिन्न प्रकार के सामग्रियां होते हैं, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है यूगेनॉल। इसके अलावा पोटासियम, सोडियम, फास्फोरस, लोहा, मैंगनीज, आहार फाइबर, आयोडीन, विटामिन के और विटामिन सी, ओमेगा थ्री जैसे फैटी एसिड, कैल्शियम और मैग्नीशियम आदि का भी लौंग में प्रचुर स्रोत है दोस्तों। इसलिए आयुर्वेदा में इसका बहुत ही बड़ा भूमिका है अच्छे अच्छे मेडिसिन वगैरह को तैयार करने के लिए। इसके सिवा इससे साबुन, टूथपेस्ट वगैरह भी दोस्तों काफ़ी बनते हैं। सबसे अच्छी बात है क्या पता है दोस्तों, सुबह में जैसे कहा हूँ ब्रेकफास्ट के बाद एक लौंग चबा के खा लो, दोपहर में लंच के बाद एक खा लो और रात में एक खा लो। इससे आपका पेट भी साफ रहेगा, एसिडिटी गैस्ट्राइटिस दोस्तों नहीं होगा और पेट बढ़िया रहेगा और दांत भी बढ़िया रहेगा। दांत मुंह का और जो मसूड़े का सीधा रिश्ता आपके पेट के साथ है। इसको अगर क्लीन नहीं रखोगे, अंदर अगर यहाँ पे हमेशा गंदगी लगा रहेगा तो उसका सारा जो है वो सैलिवा के साथ अंदर जाएगा और वो फिर आपके खाने को एसिडिक ज़्यादा करा देगा, यानी आपको एसिडिटी गैस्ट्राइटिस वगैरह बढ़ जाएगी अगर मुंह के अंदर दोस्तों प्रॉब्लम रहती है। और ये टेस्टेड है। लौंग का तेल कितने सालों से हम सुनते हैं कि इस्तेमाल हो रही है दांत के दर्द के लिए। कई AYURVEDIC में भी कहा जाता है, घरेलू नुस्खे में भी कहा जाता है कि जहाँ भी दर्द होती है जिस दांत में, उसमें दो तीन लौंग को कूटो और वहाँ पे उसको पीस के लगा दो, उससे भी फ़ायदा हो जाता है दोस्तों। तो ये एक प्रयोग था। ये प्रयोग मैं स्पेशली आपके लिए महीने डेढ़ महीने से इसकी एक कुछ लोगों पे अप्लाई कर रहा था और बढ़िया रिजल्ट इसकी है। तो ये रहा देखिए कितना बढ़िया है। इसको आपको पीना नहीं है दोस्तों, इससे कुल्ला करना है, है? सुबह करना है, दोपहर करना है, रात करना है। बहुत ज़्यादा दर्द है तो हर दो घंटे में भी एक बार गुनगुने हालत में कुल्ला कर सकते हो। खून आना बंद, मसूड़े में सूजन बंद, और आपका हर तरह के दांत का समस्या और ब्रीदिंग समस्या आपका ठीक हो जाएगा। इसके साथ साथ मतलब बैड ब्रीदिंग समस्या आपकी ठीक हो जाएगी। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको अगर भयंकर दर्द होता है, ACUPRESSURS से आप इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हो। तो पहला है कि यहाँ पर जो मैं पॉइंट दिखा रहा हूँ, ये वाला जो हिस्सा है, इससे थोड़ा ऊपर, ये बीचों बीच आएगा। यहाँ बार बार आप दबाओ, पचास बार कम से कम, फिफ्टी, ऐसे घुमा घुमा के फिफ्टी टाइम्स दबाइए इधर, फिफ्टी टाइम्स दबाइए यहाँ। इससे आपको दोस्तों दांत दर्द में काफ़ी ते, तेज़ी से आराम पड़ेगा। उसके साथ साथ दोस्तों और क्या करनी है, इसको थोड़ा सा रिवर्स कर लीजिए। आपको ये वाला जो हिस्सा है नाखून के नज़दीक, यहाँ दबा के रखें फिर छोड़ें, दबा के रखें फिर छोड़ें, दबा के रखें फिर छोड़ें, ऐसे ट्वेंटी टाइम्स करिए कम से कम। फिर इसमें करिए, यहाँ दबाओ, बहुत ज़्यादा अगर दांत में दर्द है तो दांत को दबा के रखें। इसको दबाते समय दांत को भी आपको दबानी है। उंगली दबाए हो नाखून के ऊपरी हिस्से में, इधर दांत को भी दबा के रख रहे हो, इधर पॉइंट छोड़े, दांत को रिलीज किए। ये देखो कैसे कर रहा हूँ, रिलीज, ये रिलीज। इस तरीके से ट्वेंटी ट्वेंटी टाइम्स करनी है दिन में दोस्तों, तीन बार करनी है, यहाँ भी करनी है और यहाँ भी करनी है। और क्या करनी है कि इस तरीके से जिनका दांत में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बहुत ज़्यादा सूजा नहीं है, मगर वो दांत को बढ़िया रखना चाहते हैं, ये एक बढ़िया मसाज आपको दिखा रहा हूँ। वो कैसे करोगे मसाज? ये मसाज और मुंह एक साथ में चलेगा। थोड़ा देर इसको कर लिए, फिर ऐसे, फिर थोड़ा देर इसको करिए। जब भी आपको दिन भर मौका मिलता है करिएगा। आप देखिएगा इसके अंदर ना थोड़ी देर के बाद आपका लाल आना शुरू हो जाएगा, आपका सैलिवा आना शुरू हो जाएगा, अंदर जैसा नरम नरमपन महसूस होगा। देखो इसमें ब्यूटी भी दोस्तों निखरता है, इसमें बहुत बढ़िया है। दांत एकदम बढ़िया होगा, मसूड़ा ठीक हो जाएगा, जीभ अच्छा काम करने लगेगा, और सबसे अच्छा है कि आपके चेहरे में भी ग्लो आएगा। देखो फिर इधर इस तरीके, हाँ इस तरीके से दोस्तों करना है, आपको पूरा एकदम गर्माहट आ जाएगी और अंदर देखोगे नरमपन आ जाएगा। अंदर देखना गाल नरम लगेगा, अंदर का हिस्सा सारे मांसपेशी नरम लगेंगे। और ये पूरा सीधा ये ACUPRESSURE का इधर रिश्ता है, दोनों दोनों एक साथ में करोगे बढ़िया रिजल्ट आएगा। ये आज का एकदम तगड़ा टिप्स था दोस्तों आपके लिए, इतना जबरदस्त है ये लौंग का पानी का प्रयोग और ये ACUPRESSURE और ये जो एक्सरसाइज आपको बताया, जिंदगी बन जाएगी। अलग-अलग बॉडी पार्ट के लिए अलग-अलग समय पे दोस्तों वीडियो बनाता हूँ। और किताब, किताब जरूर दोस्तों रखनी है अपने पास, हिंदी वाली किताब, ये ढाई हज़ार से ज़्यादा टिप्स, इस तरीके के हजारों बातें इसमें लिखा हूँ। ACUPRESSURE, आयुर्वेदा, HOME REMEDIES सब कुछ है दोस्तों। दस साल की मेहनत जरूर लेना, अमेज़न से मंगाओ या फिर व्हाट्सएप करके यहाँ से डायरेक्ट मंगाइए। ये हो गया और ये हो गया आपका इंग्लिश किताब। देखिए कितना सुंदर किताब, जैसे जैसे बातें बताता हूँ ऐसे ही सुंदर ये भी है। मैं कोई चीज़ में कंप्रोमाइज़ दोस्तों नहीं करता। पैंतीस सौ की किताब है दोस्तों, जरूर मंगाना। फिफ्टी डॉलर, अ, इसका कॉस्ट है, उसको इंडियन करेंसी में पैंतीस सौ रुपया होती है। एक बारी का इन्वेस्टमेंट है, जरूर मंगाना। इसके साथ साथ ये प्रयोग को करना दोस्तों। आज जो ये बताया, ये वाला जो ऐसे ऐसे करना और मुंह चलाना, अरे करके देखो ना, दो मिनट चार मिनट दिन में तीन चार बार, ऑफिस में बैठे हो, घर बैठे हो, खाना खाने के पहले हमेशा इसको करो और देखिए आपका दांत, मसूड़ा, आपका अंदर का बाहर का गाल वगैरह आपका इतना मस्त रहेगा, तो खुश हो जाओगे। इसी बात के साथ इस वीडियो को यहाँ पे समाप्त करते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज ACUPRESSURE, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। डॉक्टर दरबेश जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ छब्बीस घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं ट्रेनिंग आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। My health in my hand English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा एक सौ एक बीमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन अमेज़न पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेन ड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।